सभी veterinary स्टूडेंट्स का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज हम dog cropping के कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों पर बात करेंगे और जानेंगे इसके फ़ायदे और नुकसान के बारे में। हमारे पास एक डॉगी है, इसके ईयर में थोड़ा सा इन्फेक्शन हुआ है, उसकी वजह से हम इसी की cropping करनी अति महत्वपूर्ण है, क्योंकि सबसे पहले अपने डॉगी की जहाँ से इन्फेक्शन हुआ है अच्छे से क्लीन कर लें और आईवी देते समय थोड़ा ध्यान रखें। आप एंटीबायोटिक को सीधा आईवी दे सकते हैं और इंजेक्शन को थोड़ा बैक लें ताकि हमें पता चले कि अच्छे से वेन में लगा हुआ है या नहीं। ये दूसरा dog है, ये आपस में लड़ते हुए काफ़ी ज़्यादा घायल हो गए थे, इतने भद्दे लगने लग गए थे। थोड़ा सा कान को काटकर अच्छे से कर दिया गया है। ये जो क्लैंप होता है इसको अच्छे से देखें और किस लोकेशन पर लगाया जाता है। इसका सबसे अच्छा बेनिफिट हमें ये मिलता है कि dog के अंदर से कोई भी ब्लीडिंग नहीं होती, dog ब्लीडिंग ज़ीरो परसेंट रहती है अगर हम इसका यूज करते हैं। इसको लगाना थोड़ा सा मुश्किल होता है, कभी-कभी आपका dog पेन फील भी करता है, तो डरे नहीं, इसे लगा दें, अच्छे से टाइट करें। अच्छे से टाइट करने के बाद ब्लीडिंग आने के चांस ज़ीरो परसेंट होते हैं। इस dog के अंदर काफ़ी ज़्यादा ear infection हुआ है, थोड़ा dog पेन फील करता है। उसके बाद हमें थोड़ा सा करेक्शन करके इसके टांके लगा दिए हैं, सूचर कर दिया गया है। देखिए काफ़ी अच्छे से नज़र आ रहा है। चलो मैं आपको दिखा भी देता हूँ। देखिए ये दूसरा dog था। Suturing कम से कम जितना बड़ा ईयर होता है उतनी ही Suturing करनी पड़ती है, कम से कम बीस सूचर या उससे ज़्यादा भी हो सकती हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना मत भूलिए, क्योंकि मैं आने वाले टाइम पे ऐसी ही वीडियो लेके आता रहूँगा। Thank you for watching.